भाई अगर मैं तुम्हें बोलूं कि भाई आपको सिर्फ 500 रुपे के उपर यानि कि अगर आप यहाँ पर लोन लेते हो आप चाहिए कितने का उपर लोन लेलो पर भाई यहाँ पर जो यहाँ पर मैं आज की वीडियो में आपको यहाँ पर अप्लिकेशन बताने वाला हूँ इस अप्लिकेशन में सिर्फ आपको यहाँ पर 500 रुपे के उपर सिर्फ आपको यहाँ पर 15 रुपे के उपर बात ही क्या होती है तो यहां पर कंप्लीट पर मैंने जो यहां पर लोन ले रख्येंट से बाई मैं आपको वही अप्लिकेसिन बताता हूँ जो यहां पर पर यूज की हुई है जैसे कि आप यहाँ पर इसके यह पर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे हैं मेरे पास में यहाँ पर complete का message आ रहा है वह भी मैंने इसका यहाँ पर repayment किया था अब भाई आप यह बोलोगो कि यह loan application हमें यहाँ पर loan क्यों देगी इतने सस्ते दाम पर यह loan application यहाँ पर loan क्यो प्रवाइड करवा रही है तो भी 100% यहाँ पर general loan application होने वाली है आपको आपके आधारकार आपके पैंकार की basis पर आपको यहाँ पर loan दे रही है जैसा कि मैंने यहाँ पर दो से तीन बात इस से यहाँ पर इस loan application लिए मैंने यहाँ पर personally मैंने यहाँ पर use कर लिए इसके limit को भाई अगर आपको यहाँ पर emergency में कहीं से भी loan वगेरा नहीं मिल पा रहा है तो यह loan application आपको यह बार यहाँ पर try करनी है आपको यहाँ पर loan application में 100% आपको यहाँ पर limit मिल जाएगी आपको यहाँ पर बताने वाला हूं इसके लिए से दोस्तों आपको यहाँ पर लोन दिया जाता है मैंने दोस्तों यहाँ पर application का about section यहाँ पर open कर लिया है जैसा कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे हुए instant के instant दोस्तों आपको यहाँ पर loan provide करवा दिया जाता है जो भी दोस्तों आपको यहाँ पर loan मिलता है वो भी यहाँ पर 1000 रुपे से लेके वैसे दोस्तों यहाँ पर 5000 रुपे तक आपको यहाँ पर loan दिया जाता है RBI और NWIPS registered application होने वाली है जैसे कि यहाँ पर इन्हों ने यहाँ पर अपनी यहाँ पर about section में mention किया हुआ है जो बहुत दोस्तों के यहाँ पर turnover रहने वाला है turnover भी दोस्तों यहाँ पर इसका tiktak रहने वाला है 100% digital इसका process रहने वाला है step by step दोस्तों में अभी आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कैसे कैसे आपको यहाँ पर apply करना है सबसे first time में जैसे application को open करोगे application कहां से मिनने वाली है वो दोस्तों में अभी आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ वैसे दोस्तो मैंने इसमें यहां पर थोड़ी बहुत ही यहां पर अकाउंट मैंने इसमें create कर रखा है तो भई मैं यहां पर आपको login करके आपको दिखा दिता हूँ जैसे भी आप application को open करोगे फर्स्ट टाइम में आपके पास में यहां पर ऐसा interface यहां पर आ जाएगा जैसे कि यहां पर मैं पास में यहां पर आ चुका है यहां पर दोस्तो मैं पास में यहां पर दो step मैं पास में यहां पर आ चुके हैं upload more documents यहां पर मैं पास में जो मेरी KYC की documents होते हैं मेरे को यहां पर upload करने है कुछ भी upload नहीं करना पड़ेगा 100% डिजिलर रहने वाला है upload more document पर आपको यहां पर click कर देना है इस loan application से मैं यहां पर loan ले रहा हूँ और इसकी यहां पर load आने के जिम्मेदारी मेरी है यह दोस्तों आपको यहां पर इस वीडियो में आपको यहां पर बताने पड़ेगा आपको दोस्तों यहां पर अपने मूँ से आपको यहां पर थोड़े बोते दो से तीन word आपको बोलने पड़ेगे मैं इस loan applicant से loan ले रहा हूँ और मैं इसको यहाँ पर चुकता कर दूँगा time to time ठीक है आपको यहाँ पर बोलना पड़ेगा बोलने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको click करना है जैसे click करोगे यहाँ पर जैसे कि मैंने यहाँ पर complete कर ली है और यहाँ पर जो भी आपकी यहाँ पर जो आपने यहाँ पर video upload किये वो दोस्तों आपकी यहाँ पर upload हो जाएगी upload होने के बाद में कुछ AS Hence जैसे किलिक करोगे यहाँ पर यहाँ पर 23 गेंटे के अंदर लोगी बड़ भई आपको क्या करना है आपको सोच तो यहाँ पर एक काम आपको कर लेना है यहाँ पर आपसे कोई भी आपके यहाँ पर कुछ भी नहीं मंगा गया है सिर्फ आपके यहाँ पर वीडियो के वाईशी हुई है उसके माद्यम से ही आपको यहाँ पर कुछ लिमिट आपको देखने को मिल जाएगी बड़ भई मैं आज की वीडियो में दोस्तों आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि 35 रुपर आपको यहाँ पर कैसे मिलने वाले हैं वो दोस्तों यहाँ पर अभी आपको यहाँ पर पता चनने वाला है यहाँ पर आपको कहाँ आपको यहाँ आपको क्लिक करना है भाई आपके आधार कार्ड में आपको नमबर रिजिस्टर होना चाहिए जिस भी register number से कि आप यहाँ पर login कर रहे हो यहाँ पर मैंने यहाँ पर अपना आधरकाद का number डाल दिया जो भी आपका आधरकाद का number होगा वो और भाई यहाँ पर दोस्तो आपको यहाँ पर 2-3 information आपको डालने पढ़ेंगे जैसे कि आपको यहाँ पर आदार का नंबर हो गया आपके पापा का नाम हो गया आपकी मदर्स का नाम हो गया नेचे कैप सा आप देख पा रहा होगे और भी आयाम एकडी पर आपको यहाँ पर किलिक करना है और भी कैप सा दोस्तों यहाँ पर आपको fill up कर देना है जैसे किलिक करोगे यहाँ पर get OTP पर आपको यहाँ पर किलिक करना है आपके नमबर पर OTP send कह जाएगा OTP यहाँ पर आपको यहाँ पर verify करवा लेना है जैसे OTP verify करवा होगी यहाँ पर आपके पास में दो step आपके पास में यहाँ पर 100 हो जाएंगे जैसे कि first step में पास में यहाँ ग्याब हो चुका है जैसे कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहोगे second step में दोस्तों आपके पास में upload bank statement बैस सभी के सभी बन्दे यहां से घबरा जाते हैं और यहाँ पर कोई घबराने वाली बात नहीं है यहाँ पर किसी भी तरीकर का banking statement upload नहीं करना है यहाँ पर upload bank statement आपको ग्लिक कर ना है जैसे किलिक करोगे यहाँ पर आपके पास में S अंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दो और बैक हों में अटेच होगा वो जैसे फिल्प करोगे यहाँ पर आपको पना जो भी आपका bank account होगा उसमें दोस्तों यहाँ पर आपको फिल्प करना है उस bank का नाम जैसे फिल्प कर देता हो जैसे कि यहाँ पर मैंने यहाँ पर कर दिया है और जो मेरा bank account हो मैंने यहाँ पर फिल्प कर दिया है फेरल बैंक मेरा बैंक है और भी upload पर यहाँ पर आपको click कर देना है जैसे click करोगे यहाँ पर एक तो दोस्तों आपके यहाँ पर क्या वोलते हैं उसको एक तो आपकी email ID पर आपकी जो भी OTP होगी वो जाएगी दूसरी आपकी एक mobile number पर आपके पास में OTP send किया जाएगी जो भी आपके आधार काड़ में number लगा हुआ है वो जैसे यह काम complete कर लेते हो जो भी आपकी यहाँ पर OTP होगी वो यहाँ पर आपको fill up कर देनी है जैसे fill up कर दे हो submit पर आपको click करना है जो भी आपका bank account होगा वो यहाँ पर आपके पास में so हो जाएगा link के और bank account पर आपको यहाँ पर click कर देना है जैसे click करोगे यहाँ पर में पास में as interface आ चुका है कि भी आप यहाँ पर किस तरीके से कमाते हो जितना कमाते हो यहाँ पर आपको fill up करना है तो भी यहाँ पर yes पर आपको click कर देना है भाई यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर बताना है कि भी आ यहां पर यहां पर क्लिक कर देता हूं वह यह काम करते हों यहां पर आपको फिलप करना पड़ेगा जैसे कि मेरे केसे घंड करके लिमिट डाल रखिये और वह सम्मेट आपको किलिक कर देना यहां पर दोस्तों मेरे यहां पर all document मैंने यहां पर submit कर चुके हैं जो मेरे document इन्होंने मांग रखे तो मैंने यहां पर all यहां पर complete कर दिये हैं जैसे कि यहां पर मेरे पास में यहां पर option आ भी चुका है यहाँ पर दोस्तो दर पर आपको किलिक करना है और यहाँ पर आपके पास में S अंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर दोस्तो जो मेरी application होने वाली है 23 गंटे के अंदर जो भी मेरी limit होगी वो भी मेरे पास में यहाँ पर 100 हो जाएगी यहाँ पर मेरे को यहाँ पर limit मिनने वाली है इस loan application से यहाँ पर दोस्तो यह सिंपल सा step होने वाला है अगर आपको यहाँ पर लोन की आवेश सकता है आपको यहाँ पर नीड है पैस होगी तो यह यहाँ पर लोन application आपके लिए यहाँ पर एक बार के लिए बैस्ट हो सकती है क्योंको भही loan application यहाँ पर एकडम सांदार है और यहाँ पर RVIE और NVPC रिजिस्टर्ट एप्लिकेशन यहाँ पर होने वाली है यहाँ पर नाम होने वाला है लिंक दोस्तों आपको यहाँ पर इसक्राइब बॉक्स में आपको डाउनलोड कर लिजी एप्लिकेशन को भाई यहां पर एप्लिकेशन बहुत ही सांदार वाने वाली एक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर भई अभी तक भी आपने इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो भई जल्दी जाकर इस चैनल सब्सक्राइब जो केजिए